Hi, this is Manish Sharma, welcome to my YouTube channel. So ये वीडियो में हम लोग एनालिसिस करेंगे Nifty एंड BankNifty कल के ट्रेडिंग सेशन में क्या क्या लेवल्स पॉसिबल है। सो, ये BankNifty का डेली चार्ट है और यहाँ पर आप देख सकते हो ये continuously lower high lower low formation बना रहा है। यहाँ पर इसने lower high lower low formation बनाया, यहाँ पर इसने डबल टॉप बनाया, छोटा सा आपको दिख रहा होगा। और वापस अगर इसमें फॉल आता है तो ये वापस ये फॉलिंग चैनल के अंदर आ जाएगा, जो, जो मैंने कंटिन्यूसली लास्ट चार पांच वीडियो में बताया कि BankNifty एक डाउनवर्ड चैनल में ट्रेड कर रहा है और इसके जो टारगेट्स आते हैं वो यहाँ तक आते हैं थर्टी थाउजेंड के आसपास। अगर ये thirty two thousand five hundred का लेवल तोड़ता है तो वापस ये डाउनवर्ड चैनल में आ सकता है और अगर ये डाउनवर्ड चैनल में आता है तो वापस यही डाउनवर्ड मोमेंटम कंटिन्यू हो सकता है और ये चैनल में ट्रेड कर सकता है नीचे की तरफ और थर्टी थाउजेंड तक के पॉसिबल टारगेट्स लग रहे हैं। अगर थर्टी थाउजेंड भी तोड़ता है तो ट्वेंटी नाइन थाउजेंड और ट्वेंटी एट थाउजेंड तक भी BankNifty आ सकता है। सो BankNifty में आप थर्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड के नीचे पोजिशनल शॉर्ट ट्रेड बना सकते हो थर्टी थाउजेंड तक के टारगेट के लिए, और थर्टी थाउजेंड भी अगर तोड़ता है तो twenty nine thousand and twenty eight thousand तक के टारगेट भी पॉसिबल है। अगर आपको ऑप्शन स्ट्रैटेजीज का नॉलेज है तो हाईली एडवाइजेबल होगा कि आप ऑप्शन स्ट्रैटेजीज में ट्रेड प्लान करो, उसमें आपका प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट होगा, स्टॉप लॉस रखने की जरूरत नहीं होगी, gap up gap down risk भी कवर होगा और मार्केट वोलेटिलिटी रिस्क भी कवर होगा। अब हम लोग BankNifty का पंद्रह मिनट का चार्ट एनालिसिस करते हैं। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये लेवल काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है थर्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। बार बार इसी लेवल के आसपास इसने सपोर्ट लिया है और यहाँ पर इसी लेवल के आसपास इसने रेजिस्टेंस लिया है। सो ये लेवल काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है थर्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। Thirty two thousand five hundred ये बार बार टेस्ट हो चुका है। अगर थर्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड के नीचे जाता है तो एक शार्प फॉल, एक बड़ा फॉल हमें देखने मिल सकता है और पॉसिबल है इंट्राडे में थर्टी टू थाउजेंड और थर्टी वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक के टारगेट भी देखने मिल सकते हैं। तो कल के सेशन में ओपन कहां पर होता है उसके ऊपर आपको ध्यान देना है। अगर फ्लैट ओपनिंग होता है या थोड़ा सा गैप डाउन ओपनिंग होता है तो आपको शॉर्ट की तरफ ज्यादा ध्यान देना है। गैप अप ओपनिंग होता है तो आपको प्राइस एक्शन के लिए वेट करना पड़ेगा। लेकिन अगर बहुत बड़ा गैप डाउन हो जाता है, लेट से थर्टी वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड या थर्टी वन थाउजेंड के आसपास गैप डाउन हो जाता है तो हम लोग इसको शॉर्ट करने के लिए अवॉइड करेंगे और फिर हम लोग प्राइस एक्शन का वेट करके ट्रेड करेंगे। Nifty भी आप देख सकते हो continuously lower high lower low formation बना रहा है और यहाँ पर इसने परफेक्टली डबल टॉप पैटर्न बनाया है और ये एम पैटर्न बना सकता है। यहाँ पर अगर इसमें फॉल कंटिन्यू होता है, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये एम पैटर्न बना सकता है और यहाँ तक आ सकता है ये फोर्टीन थाउजेंड टू हंड्रेड तक। फोर्टीन थाउजेंड टू हंड्रेड का लेवल अगर टूटता है तो फिर फोर्टीन थाउजेंड और थर्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड यहाँ तक Nifty आ सकता है। सो फोर्टीन थाउजेंड और थर्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड तक के पोजिशनल टारगेट के लिए आप Nifty को शॉर्ट कर सकते हो। फोर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के नीचे एक बड़ा फॉल, शार्प फॉल हमें देखने मिल सकता है, एग्रेसिव सेलिंग हमें देखने मिल सकती है। फोर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड एक इमीडिएट सपोर्ट है, अगर वो टूटता है तो एक पैनिक सेल ऑफ हमें देखने मिल सकता है। ये Nifty का पंद्रह मिनट का चार्ट है और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा 14,600, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल है। यहाँ पर 14,600 का लेवल टूटा और एक पैनिक सेल ऑफ हमें देखने मिला। 14,650 के ऊपर गैप अप हुआ, एक बड़ा अप मूव हमें देखने मिला। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल के आसपास है Nifty. 14,650 के नीचे हम लोग एग्रेसिवली सेलिंग कर सकते हैं Nifty में। इमीडिएट टारगेट इंट्राडे के लिए 14,500 होगा और अगर 14,500 भी ब्रेक होता है तो 14,200 और 13,600 तक के पोजिशनल टारगेट्स भी हमें देखने मिल सकते हैं। तो कल के सेशन में अगर गैप डाउन ओपनिंग होता है तो भी हम लोग शॉर्ट की तरफ ज़्यादा ध्यान देंगे, फ्लैट ओपनिंग होता है तो भी हम लोग शॉर्ट की तरफ ज़्यादा ध्यान देंगे। अगर कोई बड़ा गैप डाउन होता है या फिर अगर कोई बड़ा गैप अप होता है तो हम लोग प्राइस एक्शन का वेट करेंगे, फिर ट्रेड लेंगे। और ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, कुछ भी लाइव मार्केट में लेवल्स में कुछ भी चेंजेस होता है तो मैं आपको टेलीग्राम चैनल में लाइव मार्केट में ही अपडेट कर दूंगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। टेलीग्राम चैनल में आपको ऑप्शंस बाइंग के ट्रेड्स मिलते हैं, ऑप्शन सेलिंग के ट्रेड्स मिलते हैं, प्लस कैश लेवल ट्रेड्स भी मिलते हैं इंट्राडे, जिसमें आप दो से तीन हज़ार रुपये इंट्राडे में डेली कमा सकते हो। और अगर आपको सीखना है तो आप हमारे कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हो। ये डेरिवेटिव ओपन इंटरेस्ट का कोर्स है, ये ऑप्शन स्ट्रैटेजीज का कोर्स है, ये ALGO TRADING का कोर्स है, ये हमारा टेक्निकल एनालिसिस का कोर्स है। इसमें हम लोग बहुत सारे हाई प्रोबेबिलिटी ट्रेडिंग सेटअप सिखाते हैं, साथ में एल्गो में बिल्ड कैसे करना है वो भी सिखाते हैं। और ये हमारा ऑप्शंस लेवल टू प्रोग्राम है, जिसमें हम लोग fire fighting, adjustments, advance strategies ये सब कुछ कवर करते हैं। एडवांस लेवल ऑप्शन ट्रेडिंग इसमें कवर होता है। तो ये हमारा लेवल टू प्रोग्राम है और ये हमारा लेवल वन प्रोग्राम है ऑप्शन ट्रेडिंग के ऊपर। इसका भी लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है और मोबाइल ऐप का भी लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। और अगर आपको वीडियो और एनालिसिस अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना। Thanks lot for watching the video. See you in the next video.